नमस्कार आप देख रहे हैं भारत टाइम्स नीव्स और मैं हूँ आपके साथ छवी देश और प्रदेश में खुशहाली, सुरक्षा, समरधी के साथ भारत को 2047 तक दिक्सित राश्टर बनाने की गैरंटी ही मोदी की गैरंटी है ये शत्प्रतीशत क्रियानवित होने वाली गैरंटी है यानि जो कहा वो खरके लिखाया इसके बाद हम सभी भारतियों का संकर्प होना चाहिए कि हमारा देश दुनिया की सबसे बड़ी ताकत बने इसके लिए आतंकवाद, नकसलवाद, जातिवाद और ब्रष्टाचार को समाप्त करना होगा ये बाते मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ ने गुरुवार को यहां आजम करके अकबेलपुर ग्राम में आयोजित दिक्सित भारत संकर्प यात्रा कारिक्रम में कही सियम ने सभी से किया यात्रा में जुन्ने का आवहन अपने संबोधन में मुख्यमंत्री ने कहा कि पिछले साड़े नौस साल में देश में हुए परिवर्तन को हर व्यक्ती महसूस करता है दुनिया में भारत का सम्मान बड़ा है विकास की बड़ी योजनाई मूर्त रूप ले रही है और कल्यानकारी योजनाओं का लाब बिना भेदभाव के गाव गरीब किसान महिला और नौजवानों को मिल रहा है उन्होंने काए कि आने वले समय में शत प्रतीशत जनता को योजनाओं का लाब मिले इसके लिए गाव गाव में विकसित भारत संकर प्यात्रा निकाली जारी है मुक्यमंत्री ने काए कि उत्तर प्रदेश में 526 वीडियो वैन भी इस कारे में लगाए गए है CM योगी ने काया कि इस यात्रा के जरिये सरकार की योजनाओं से संबनद एधिस्तॉल योजनाओं के फार्म स्वास्त मेले आदी का योजन हो रहा है प्रदेश में अब तक 55 लग गरीबों के लिए घर बनाये गए हैं हर गरीब को अगले पांच साल तक फ्री राशन की सुविधात दी जारी है ये सब मोदी की गैरंटी है आजमगर का हो रहा भाग्योदय मुख्यमंत्री ने काए कि आजमगर में विकास तेज गती से दौरता दिख रहा है यहां निर्माना धीन महराजा सुहेल देव विश्विध्यालय का निर्मान कारे जन्वरी में पूरा हो जाएगा इसके अलावा पुर्वांचल एक्सप्रेस वे संगीत महाविध्यालय एयरपूर्ट जैसी योजनाएं आजमगर का भाग्योदय करने वाली है उन्होंने काये कि हर चेहरे पर खुशाली और हर गरीब के सुनवाई और उनकी समस्याओं का समधान होना चाहिए यही मोदी की गैरंटी है मुक्यमंत्री ने काये कि आजमगर में आज भै और आतंक नहीं बलकी विकास और संगीत की सुन्दर लहरियां गुंज रही है डबल एंजन की सरकार पूरी मजबूती के साथ जनता के हितों की रक्षा करने के लिए आई है प्रदेश में लाखो करोड का निवेश होने जा रहा है जिसके रोजगार के नए अफसरों का स्रजन होगा उन्होंने विभन योजनाओं के लाभार्तियों की चर्चा करते हुए कहाए कि जिन्हें योजनाओं का लाब अब तक नहीं मिला है उनके लिए ही इस विखसित भारत संकल प्यात्रा का येजन किया जा रहा है लाभार्तियों ने मंच से अपने अनुभवों को किया साजा इससे पहले विभन योजनाओं के लाभार्तियों ने मंच से अपने अनुभवों को साजा किया पीम किसान सम्मान निधी योजना, प्रधान मंत्री आवास योजना, स्वामेत्व योजना, निराश्रेत्व, महिला पैंशन योजना के लाभार्टियों ने प्रधान मंत्री नरिंडर मोदी और मुख्य मंत्री योगी आदितनात के प्रयासों की सरहना करते हुए उन्हें कोटी-कोटी धनेवाद दिया मुख्य मंत्री ने इस अवसर पर विभर्यन योजनाओं के लाभारतियों को प्रमान पत्र भी वित्रत किये वहीं अपने उद्बोधन से पहले मुख्यमंत्री ने यहां आये चोटे बच्चों का अन्य प्राशन संसकार संपन कराया साथी धात्री महिलाओं को पोशन पोटी भी वित्रत की इसके उपरांत उन्होंने विभिन योजनाओं से सम्मंदित स्टॉलों का निरुक्षन किया उन्होंने आजमगर के वन डिस्ट्रेक्ट वन प्रड़क्ट ब्लैक पॉट्री का भी अबलोकन किया उपस्तत सम्हों के साथ मुख्य मंत्री ने भारत को 2047 तक आत्र निर्भर और विक्सित भारत बनाने के संकल्प को साकार करने की शपतली इस अवसर पर प्रदेश सरकार में कृषी मंत्री सूर्य प्रताप शाही सांसत दिनेश लार्यादव निरहुआ मल्सी विजय भाद्दूर पार्थक यश्वन्त सिंग रामसूरत राजबर विक्रांत सिंग बीजेपी छेत्री अध्यक्ष सहजानंद राय जिलाध्यक्ष कृष्ण पाल सूरज प्रकाश रवास्तव पूर्वसांसत नीलम सूनकर सहत बड़ी संक्या में स्थानी जनता उ पस्तद रही